नमस्कार भाइयों, मैं आपका दोस्त मोहित pareek और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Bikaner bird information. दोस्तों, अगर आप फिंच बर्ड को पसंद करते हैं या आप फिंच बर्ड रखते हैं तो आज की इस वीडियो को आखिर तक पूरा जरूर देखें, क्योंकि हमने भी आज एक छोटी सी शुरुआत की है फिंच बर्ड को रखने की, अपने सेटअप पर फिंच बर्ड से ब्रीडिंग लेने की। तो आज का ये वीडियो बस फिंच बर्ड के बारे में होने वाला है कि फिंचेस बर्ड के बारे में आपको बताऊंगा ये क्या खाते हैं, कैसे रहते हैं, मैंने कितने पीस फिंच बर्ड के परचेस किए, किस रेट में मैंने परचेस किए और फिंच बर्ड की डेली की क्या क्या जरूरतें होती है, फिंच बर्ड कैसी ब्रीडिंग करती है, किस उम्र में ब्रीडिंग शुरू करती है, ब्रीडिंग करने में कितना टाइम लेती है और फिंच बर्ड कैसी ब्रीडिंग कितने बच्चे निकालती है। तो वीडियो के साथ बने रहे। आज का वीडियो शुरू करते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। और कुछ भाई जो है वो फिंच लवर भाई भी जुड़े हुए हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब आपको इस चैनल पर फिंच बर्ड की रिगार्डिंग भी काफी वीडियो मिलेंगे। दोस्तों, इनको व्हाइट फिंच कहते हैं, जो कि एक ऑस्ट्रेलिया का काफी ही छोटा परिंदा है और काफी नाजुक परिंदा है दोस्तों, जो कि ठंड में काफी सुस्त होने लगता है। और फिंच बर्ड को रखने के लिए दोस्तों में टेम्परेचर को मेंटेन करना काफी ज्यादा जरूरी होता है। दोस्तों, फिंच बर्ड काफी ही छोटा परिंदा है और इसकी जो खास बात है वो ये है कि दोस्तों काफी ही कम आवाज करता है, काफी धीरे आवाज करते हैं। और बजीज पैरट तो आप तो जानते हैं कि एकदम काफी तेज तेज सी आवाजें करते हैं और काफी दूर अगर बजीज पैरट रखे होते हैं तो हमें सुनाई दे जाते हैं कि यहाँ पर बजरी तोते रखे हुए हैं। वहीं दोस्तों फिंच बर्ड काफी धीरे जो है शोर करते हैं और काफी जो है प्यारा सुहाना शोर करते हैं, जो कि हमें सुनने में भी काफी अच्छा लगता है। दूसरा, फिंच बर्ड में मेल फीमेल की पहचान करने का भी काफी आसान और काफी सिंपल तरीका है। दोस्तों आप फिंच बर्ड को देखें, दोस्तों इसका चोंच का कलर देखकर आप मेल फीमेल में पहचान कर सकते हैं। व्हाइट फिंच और जेब्रा फिंच की आप चोंच जब देखेंगे तो आपको इस तरीके से लगेगी कि जिसमें ज्यादा रेडनेस है वो मेल होता है और फीमेल की चोंच दोस्तों हमेशा ऑरेंज कलर में होती है। पट्ठों में ये कलर थोड़ा सा दोस्तों लाइट होता है, जब ये धीरे धीरे बड़ी होती है इसे में कलर धीरे धीरे डार्क होने लगता है और पहचान करने में काफी जो आसानी होती है। वहीं अगर फिंच बर्ड की ब्रीडिंग की बात की जाए तो दोस्तों फिंच बर्ड तो काफी ही अच्छी ब्रीडिंग करती है और ये घोंसला बनाकर ब्रीडिंग करती है। घोंसले के लिए दोस्तों नेस्ट मटेरियल फिंच बर्ड को पिंजरे में देना होता है और ये धीरे धीरे करके नेस्ट मटेरियल को अपनी मटकी में और ब्रीडिंग बॉक्स में ले जाती है और धीरे धीरे घोंसला बनाती है। फिंच बर्ड दोस्तों काफी बड़ा घोंसला भी बनाते हैं, काफी बार मटकी से बाहर तक भी घोंसला ले आते हैं जब इन्हें ज्यादा घास दी जाती है। और अगर सही तरीके से इनको घास ना दी जाए तो काफी बार ये अपने एक को भी दबा देते हैं दोबारा नेस्टिंग करने के लिए, क्योंकि अगर एक बार आपके फिंच बर्ड ने नेस्टिंग कर ली, एक ले कर दिए, उसके बाद फिर से आप अगर इनको नेक्स्ट मटेरियल देते हैं तो फिर उन अंडों को भी दबा देती है, उन अंडों के ऊपर फिर से नेस्टिंग करने लगती है। और अगर आप सही तरीके की मटकी फिंच बर्ड को नहीं देते तो फिर ये मटकी के ऊपर भी नेस्टिंग बनाने लगती है। और वहीं दोस्तों फिंच बर्ड की एक खास बात यह भी है कि फिंच बर्ड दोस्तों फाइट बिल्कुल ना के बराबर करती है। वहीं अगर बजरी तोतों को देखा जाए तो एक दूसरे को मारकर खा भी जाते हैं और बुरी तरीके से फाइटिंग होती है, एक दूसरों के बच्चे को मार देते हैं और जख्मी कर देते हैं। वहीं अगर फिंच बर्ड के रेट की बात की जाए तो अभी फिंच बर्ड की रेट साढ़े तीन सौ से साढ़े पांच सौ, छह सौ तक चल रही है। और मैंने दोस्तों ये फिंच बर्ड पांच सौ रुपए पेड़ के हिसाब से परचेस की है और ये चार पेड़ फिंच बर्ड के हैं। और ये दोस्तों सभी पट्टे हैं, छोटे बच्चे हैं और ये कम से कम डेढ़ से दो महीने का टाइम लेंगे ब्रीडिंग करने में। अगर दोस्तों फिंच बर्ड की ब्रीडिंग एज की बात की जाए तो फिंच बर्ड दोस्तों काफी जल्दी ब्रीडिंग करते हैं, तीन से साढ़े तीन चार मंथ की एज में ब्रीडिंग शुरू कर देते हैं और काफी बार तो इससे पहले भी ब्रीडिंग शुरू कर देते हैं। और अगर फिंच बर्ड के अंडों की बात की जाए कि कितने एग ले करते हैं, फिंच बर्ड दोस्तों चार एग से सात एग नॉर्मली ले करते हैं। और नॉर्मली दोस्तों अगर फिंच बर्ड का अच्छा सेटअप हो तो फिंच बर्ड के बच्चों की एवरेज भी तीन से चार बच्चों की आ जाती है। और फिंच बर्ड के दोस्तों जो बच्चे होते हैं वो बिल्कुल सेल्फ होने में अच्छी तरीके से बाहर आने में तीस दिन का टाइम लेते हैं और काफी बार पहले भी बाहर निकल आते हैं। और अगर इनके डाइट की बात की जाए तो दोस्तों बिल्कुल ही छोटी चोंच होती है, इस वजह से बड़े तरीके के सीड ये नहीं खा पाते हैं, बाजरा फिंच बर्ड नहीं खा पाते। दोस्तों एक छोटे टाइप का भी बाजरा आता है, वो फिंच बर्ड खा लेते हैं। फिंच बर्ड की डाइट का अस्सी परसेंट भाग होता है बारीक कंगनी, उसके बाद बारीक की हुई रोटी, ब्रेड, एक फूड, बॉइल्ड राइस और अलग अलग तरीके के जो वेजिटेबल है उन्हें क्रश करके भी हम फिंच बर्ड को दे सकते हैं। गाजर को क्रश करके जब फिंच बर्ड को देते हैं तो काफी शौक से खाती है। फिंच बर्ड को दोस्तों में एक सेल भी दे सकते हैं अंडों के छिलके, और कैल्शियम के लिए समुद्री झाग भी दे सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि फिंच बर्ड में कैल्शियम की कमी काफी जल्दी होती है। फिंच बर्ड को काफी ज्यादा कैल्शियम की जरूरत होती है। फिंच बर्ड काफी छोटे होते हैं और जब छह से सात एक देते हैं तो दोस्तों फीमेल में बिल्कुल ही कैल्शियम की कमी आ जाती है। ऐसे में मैं काफी बार लिक्विड तरीके के कैल्शियम, मल्टीविटामिन भी अपने फिंच बर्ड को देने पड़ते हैं। मैं दोस्तों अपने फिंच बर्ड को ज्यादा आयुर्वेदिक कैल्शियम देता हूँ और काफी जल्द आपको फिंच बर्ड से ब्रीडिंग लेकर भी दिखाएंगे कि फिंच बर्ड हमारे सेटअप पर कैसी ब्रीडिंग करते हैं। एक छोटी सी शुरुआत है, एक कोशिश है। फर्स्ट टाइम दोस्तों मैं फिंच बर्ड रख रहा हूँ। फिंच बर्ड को अगर सही समय या सही तरीके से कैल्शियम ना दिया जाए तो फिंच बर्ड कैल्शियम की कमी के कारण बिल्कुल ही हल्की हो जाती है और मर जाती है। और अगर बात की जाए कि फिंच बर्ड को कॉलोनी में रखना चाहिए या सेपरेट केजेस में, तो दोस्तों कोई भी बर्ड हो अगर आप उसको सेपरेट रखते हैं तो उससे जो है वो काफी अच्छी ब्रीडिंग करता है और फिंच बर्ड कॉलोनी में भी काफी अच्छी ब्रीडिंग कर सकते हैं।
और ब्रीडिंग के लिए दोस्तों फिंच बर्ड को मटकी देनी चाहिए या ब्रीडिंग बॉक्स। तो दोस्तों फिंच बर्ड को आप मटकी दे सकते हैं। फिंच बर्ड की मटकी में दोस्तों हम छोटा सुराख ना करें तो भी चलता है, क्योंकि फिंच बर्ड की मटकी के ऊपर ढक्कन नहीं लगता, सीधे मटकी लगा सकते हैं। और काफी भाई जो प्लास्टिक की छब्बियों के अंदर भी ब्रीडिंग लेते हैं, प्लास्टिक के नेस्ट बॉक्स भी बने हुए आते हैं फिंच बर्ड के लिए। लेकिन दोस्तों अब देखना यह है कि अपने सेटअप पर फिंच बर्ड कैसी ब्रीडिंग करते हैं, तो वो भी आप सभी को जरूर दिखाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आपको आज का video कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें और साथ ही अगर आप इस चैनल के सदस्य बनना चाहते हैं, इस फैमिली के सदस्य बनना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल फोन तक आएंगी और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकेंगे।